जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तुलसी सींचने के बाद जरूर सुने कार्तिक मास की तुलसी की कहानी। एक कन्या थी, जब वह थोड़ी बड़ी हुई और उसको समझ आने लगी तब से ही वह तुलसी माता जी की पूजन करने लगी। उसके प्रतिदिन का नियम था कि तुलसी माता जी की पूजन करने के बाद ही खाना खाती थी। जब वह कन्या शादी के लायक हुई तब उसके माता-पिता ने उसकी शादी करवा दी। कन्या को उसके माता-पिता ने दहेज में भी एक तुलसी का गमला दिया। ससुराल में भी वह प्रतिदिन सवेरे उठते ही पूजन करती, फिर उसके बाद ही खाना खाने बैठती थी। उसकी दो जेठानियां थी, वे दोनों उसका मजाक उड़ाती थी कि बड़ी नियम धर्म वाली बनती है। उन दोनों को उससे बहुत ईर्ष्या होती थी, इसलिए वे दोनों तुलसी जी का गमला छिपा देती थी। वह कन्या बड़ी मुश्किल से गमला ढूंढकर लाती, अच्छे से पूजा करती और फिर खाना खाती। वह गमला ढूंढकर लियाती तो एक दिन तो उसकी जेठानिया ने क्या कर दिया कि गमला ही दूर फेंक दिया। कन्या ने खूब ढूंढा पर उसने गमला नहीं मिला। वह बहुत ही परेशान हो गई। उस दिन तो उसने खाना भी नहीं खाया। उसका नियम जो था उस कन्या की सच्चे भक्त देखकर तुलसी माता उससे बहुत प्रसन्न हो गए और उसके कमरे में तुलसी माता का गमला प्रकट हो गया। अगले दिन सुबह जब वह उठती तो क्या देखती है कि उसके खाट के चारों कोने पर तुलसी माता का गमला आ गया है। यह देखकर वह तो बहुत प्रसन्न हो गई कि अब मेरी तुलसी माता को कोई चुरा नहीं सकेगा, पूजन करने के लिए भी वह कहीं और जाना नहीं पड़ेगा और कोई मेरी तुलसी माता को फेंक भी नहीं सकेगा। वह तो जल्दी से उठकर स्नान करती है और तुलसी जी माता की पूजा कर लेती है। जब वह खाना खाने बैठती तो उसकी जेठानियां मजाक करने लगी कि लोग देवरानिया का नियम धर्म पूरा हो गया। उससे पूछती है कि तुलसी जी की पूजा कर ली है क्या? देवरानियां धीरे से बोलती है, हाँ हाँ कर ली।
जेठानिया बोलती है, कहाँ से कर ली पूजा, गमला तो फेंक दिया था। देवरानिया कहती है कि देख लो मेरे कमरे में खाट पर तुलसी जी लग रही है। जेठानिया बहुत शर्मिंदी हुई और बोली कि देवरानिया तेरी भक्ति सच्ची है, हमने तुझे बहुत परेशान करा, हमें माफ कर देना। देवरानिया उन्हें माफ कर देती है। हम भी तुलसी माता जी से यही प्रार्थना करते हैं कि हे तुलसी माता, जैसी कृपा आपने देवरानिया पर करी है वैसे ही हम पर सब पर भी करना। Budhiya Mai ki kahani. एक बुढ़िया थी, उसको तुलसी पूजन करने का नित्य का नियम था। वह प्रतिदिन खाना खाने से पहले पूजा करती थी और उसके बाद खाना खाती थी। वह तुलसी माता से प्रतिदिन प्रार्थना करती थी कि हे तुलसी माता, खाने के खीर का भोजन देना, पाट पीताम्बा का भेष देना, योग्य जैसा मौत देना, स्वर्ग का वास देना, राम लक्ष्मण की कांधा देना, सीता जी का चाल चलन देना। यह सुनकर तुलसी जी सूखे सूखे रह रही थे। राम लक्ष्मण उधर से निकल रहे थे तो उन्हें पूछा तुलसी जी से कि आप सूखे सूखे क्यों जा रहे हो? एक बुढ़िया रोज मेरे पूजा करती है और वह मुझसे खाने का लड्डू मांगती है, खेलने को भाई मांगती है, खाने को खीर का भोजन मांगती है, पाट पीताम्बर का वेश मांगती है, आपकी कांधा मांगती है, सीता जी का चाल चलन मांगती है, स्वर्ग का वास मांगती है, योग्य जैसी मौत मांगती है। बाकी सब तो मैं दे दूंगी, पर आपकी कंधा कहाँ से दूं और सीता जी का चाल चलावा कहाँ से दूं? राम जी और लक्ष्मण जी तुलसी जी से बोले कि आप हरे भरे हो जाओ, सब हो जाएगा। कुछ दिनों बाद बुढ़िया मर गई। लोग इकट्ठे होने लगे, क्यों ले जाने के लिए उनको तैयार करने के उठाने लगे तो वह इतनी भारी हो गई कि उसको लोग उठा नहीं पाए, उसको हिला भी नहीं पा रहे थे। लोग कहने लगे कि बुढ़िया इतनी भारी कैसे हो गई, वह तो देव दर्शन सब करती थी।
क्या वह कोई जादू टोना करती थी जो ऐसी भारी हो गई? इतने में राम लक्ष्मण और सीता जी आई। सीता जी ने चाल चलावा किए और राम लक्ष्मण ने कांधा दिए और बुढ़िया तो सहेद बैकुंठ को चली गई। हम भी तुलसी माता जी से यही प्रार्थना करते हैं कि हे तुलसी महारानी, जैसे शहद उनको दी वैसे ही सती सबको देना। ब्राह्मण की सातवीं बेटी। एक ब्राह्मण था, वह प्रतिदिन मंदिर जाता था। वह प्रतिदिन तुलसी माता की पूजा करता था। वह तुलसी माता से प्रतिदिन प्रार्थना करता था कि हे तुलसी महारानी, मेरे आनंद करना। तुलसी माता ने सोचा कि यह ब्राह्मण तो बहुत सीधा है और गरीब है और प्रतिदिन मेरी पूजा करता है, मैं इसके कुछ न कुछ करना चाहता हूँ। तो तुलसी महारानी एक कन्या का रूप बनकर बैठ गई और उस ब्राह्मण को बोला कि ब्राह्मण, मैं भी तेरे घर आना चाहती हूँ। ब्राह्मण ने सोचा कि छह लड़कियां तो मेरे पहले से ही है और सात लड़कियां का मैं कैसे पालन पोषण करूंगा, लड़कियां की शादी कैसे कराऊंगा, मेरे पास तो कुछ ऐसी भी नहीं है। यह व्यभिचार करने वह बहुत परेशान रहने लगा। उसको तो खाना भी नहीं भा रहा था। उसकी औरत ने कहा कि क्या बात है, आजकल बहुत दुखी दुखी रहने लगे हैं। तो इस पर ब्राह्मण बोला कि मैं मंदिर जाता हूँ, वहां पर एक छोटी सी सुंदर सी कन्या बैठी है और वह कहती है कि ब्राह्मण, मैं आपके घर आऊं? उसकी पत्नी बोली कि अरे, इसमें परेशान होने की क्या बात है, आ रही है तो आने दो। ब्राह्मण बोला कि पहले से आपने छह लड़कियां तो है ही, उनकी भी अपने को शादी भी करवानी है। तो इस पर ब्राह्मणी बोली कि अरे, ये तो कोई बात नहीं है, आपकी छह लड़कियां की शादी करवाएंगे वैसा ही सातवीं के भी करवा देंगे, आपने सातवें लड़कियां की शादी साथ में करवा देंगे। अगले दिन जब वह ब्राह्मण मंदिर गया तो उस छोटी सी कन्या ने पूछा, ब्राह्मण मैं आपके घर आऊं? तो ब्राह्मण बोला कि हाँ चलो बेटा चल। उसको वह घर पर लेकर आ गया। तुलसी माता ने कन्या के रूप में ब्राह्मण के घर आने से ब्राह्मण के घर बहुत आनंद हो गया। घर में लक्ष्मी की बारिश हो गई। जब ब्राह्मण सातवें कन्याओं की शादी के लिए वर ढूंढने जाने लगे तो उस छोटी कन्या ने कहा कि मेरे तो शालिग्राम जी के मंदिर में जाकर शालिग्राम जी को बोलना कि बारात लेकर आया और मेरे छह बहनों के तुम्हारी इच्छा से वर ढूंढ लेना। तुलसी महारानी की मेहरबानी से उनके तो सब जेवर, कपड़ा, खाना सब तैयार हो गया और अच्छी धूमधाम से उनकी शादी हो गई और उस ब्राह्मण के तुलसी माता टूटमान हुए। हम भी तुलसी माता जी से यही प्रार्थना करते हैं कि हे तुलसी माता, जैसे आप ब्राह्मण पे टूटमान हुए वैसे हम पर भी होना और जैसे आनंद ब्राह्मण के करा वैसे ही हम सब पे करना। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिएगा।